तो देख रही हूँ कि जो आम आदमी पार्टी के केजरिवाल साब को अब जमू में आना जो है उनका बहुत ही लाजमी हो चुका है क्योंकि जमू के लोगों के काम पलीस थानों में रुके पड़े हैं, रेवन्यू डिपार्ट्मेंट में रुके पड़े हैं, डीसी ओफिस म हैं वो मतलब उनको प्रेशर आ जाता है टेलिफोन आ जाता है तो एक ग्रीब का काम वहीं का वहीं रुख जाता है तो हम चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी जो है इसके मुझे लगता है ये कम से काम 80 या 90 के आसपास मतलब 80 के आसपास ये सीटे निकालेंगी और लोग इनको अपनाएंगे क्यों लोग क्यों अपनाएंगे क्यों कि जनता दुखी हो गी है जनता के काम ना एंसी के टाइम हुए ना कॉंग्रिस के टाइम हुए और जब बीजेपी की हमारी अपनी सरकार चल रही है आदरनीय लगाए हैं जनता के ऊपर तो यह सब में देखते हूं कि आम आदमी पार्टी का मैं अपील करती हूं गेजरिवाल साब से कि आप जम्मू में आए डॉर टूर खुद कंपैनिंग करिए लोग आपको असेफ्ट करेंगे आपको वोट करेंगे जम्मू को इस टाइम आपकी जम्मू और केश्मीर को कि देखो आज जो हमारी पॉल्टिक्स है जम्मू और केश्मीर की पॉल्लिक्स आप जो दो हज़र चोद töंके बाद जेल रहे हूं आप देख रहे हूं कि क्या हो र acc क्या नहीं हो रहां आपके साथ तो इसलिए आपकी आवेरनेस के लिए मैं बार बार यहां अपनी यहां कांस्टिशनसी में आती हूँ और मीडिया के रूबरू होती हूँ मैं आज भी मैंने कैई मसले देखी हैं कुछ जगा देखी हैं कि जितने हमारे विशना कांस्टेशवेंसी में मेरे बहने जो As a Leader काम कर रही है ने है या मेरे भाई जो As a Leader काम कर रही है किया वो ग्रासपृट लेफल तक गए हैं तो क्या हमारे जो जम्हों किश्मीर की इस टाइम जो पॉलिक चल रही है उसमें अपोजिशन का क्या रोल है opposition है या नहीं है क्या हमारी democracy जो है जो 1947 के बाद यहां हमारा 1950s में act बना और हमने अंग्रेजों के act को जो है उनको हमने बिल्कुल side line कर दिया क्या उसके बाद हम गुलामी से अजादी में आए तो क्या हमें अजादी मिली है इस वक्त या अभी भी हम गुलामी में जी रहे हैं तो आज कल जैसे के हम देख रहे हैं कि हमारे national conference party जो थी जो जिसने के काफी सालों से हमारे जमो किश्मीर में शाचन किया Congress party थी जिसने 70 years शाचन किया मंगर आज के हलात क्या बने हुए हैं कि आज कल तो मुझे ऐसे लगता है कि यहां जमो किश्मीर ने dictatorship चल रही है वन पार्टी डामिनेंट सिस्टम चल रहा है तो इसलिए मैं चाहती हूं कि अगर opposition खत्म होगी तो हमारी government कैसे चलेगी हमारे लोगों के मुद्दे कैसे हाल होंगे जैसे कि लोगों की बेरोजगारी की समस्या है लोगों की revenue की समस्या है revenue देखो अब देख रहे हैंगे revenue मे कितना गोलमोल हो रहा है particularly जितने भी हमारे border के areas हैं वहां के जो हमारे police stations हैं मैं उनको cover करती हूं क्योंके ग्रास रूट level से उन police थानों के साथ जुड़ी हूई हूं अरनिया का हमारा थाना है आरसपुरे का हमारा थाना है बिशना का थाना है या अरनिया का revenue department है बिशना का 370 भी उड़ गया 35 A भी उड़ गई हमारी state भी कतम हो गई हम तो कहते हैं ना promotion से डी promotion पे आ गए हैं यूटी में रह रहे हैं विदान सवा चुनाब जो है वो नहीं हो पा रहे हैं बार बार नको टाला जा रहा है क्या कहना चाहिए कब तक चुनाब हो यह जो हमारे विदान में चाहिए वो पी एची है चाहिए वो ट्रांसपोर्ट है चाहिए वो रेविन्यू है चाहिए वो मतलब के डी सी आफिस है हमारा नहीं होता है तो हम लोग क्या करते हैं अपना जो बनाया हुआ हमारा विदायक होता है एमले होता है पबलिक उसके पास जाती है कि देखो जी फलाना officer है वो हमारा काम नहीं कर रहा है तो उसका काम जो है वो MLA फोन करता था और वो काम हो जाता था मगर आज जैसे कि left-end-governor का rule चल रहा है यहां पर तो लोगों का governor साथ मुझे नहीं लगता कि कोई गरीब left-end-governor तक पहुंच भी पाता होगा उनके पास पहुंचने के लिए पहले उसको पंदरा दिन एक महीना तो उसको मतलब वो DC office के चकर लगाने पड़ेंगे appointments के लिए तो इसलिए मैं खुद इन मतलब जितनी भी यह मुश्कल आते हैं उन में से निकल रही हूँ उजर रही हूँ इतना experience life में गेन कर रही हूँ कि जब तक यह election नहीं होगी हमारी cabinet नहीं बनेगी हमारी सरकार नहीं बनेगी हमारा आपना चीफ मिनिस्टर नहीं होगा तब तक हमारे काम जो हैं वो नहीं होंगे बिलकुल ऐसे ही पड़े रहे हैं तो मैं आमाद्मी पार्टी भी अपना सिर निकाल रही है जमो कश्मीर में आप देख रहे हैं आए दिन लोग जो है वो जोइन कर रहे हैं क्या लगता है कि जमो कश्मीर में भी आमाद्मी पार् होना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो आम आदमी पार्टी का जो मैं सोशल मीडिया के थ्रू देख रही हूं अभी के मेरा उनके साथ कोई इतनी जान पेशान नहीं है मगर केजरिवाल को तो मता पूरा वर्ल जानता है पूरा हिंदुस्तान जानता है जैसे उन्होंने दिल मेडिकल के सेंटर्स बनाए हैं हर्फ मतलब काम में वह आगे निकल रहे हैं तो आप पंजाब में भी उन्होंने वही जो है उनकी वेव जो है पंजाबियों ने भी उनको अपना लिया है मुझे तो यहां तक मेरा ब्रेन और मेरा माइंड और मैं जो देख रही हूं कि जो आम आदमी पार्टी के के जरिवाल साब को आप जमू में आना जो है उनका बहुत ही लाजमी हो चुका है क्योंकि जमू के लोगों के काम प्लीस थानों में रुके पड़े हैं रेवन्यू का काम वहीं का वहीं रुख जाता है तो हम चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी जो है इसके मुझे लगता है ये कम से काम 80 या 90 के आसपास 80 के आसपास ये सीटे निकालेंगी और लोग इनको अपनाएंगे क्यों लोग क्यों अपनाएंगे क्योंकि जनता दुखी हो गी है जन उन्होंने अपनी कोई सेलरी किसी लोगों पे लगाई है अपने जो इनका सेडियाफ आता है फांड जाती है क्या इन्होंने लगाई है जनता के उपर तो यह सब मैं देखती हूँ कि आम आदमी पार्टी का मैं अपील करती हूँ गेजरिवाल साब से कि आप जमू में आईए डोर टो डोर खुद कंपेनिंग करिए लोग आपको असेप्ट करेंगे आपको वोट करेंगे जमू को इस टाइम आपकी जरूरत है जमू और किश्मीर को पेट्रोल की महंगाई का राग हुआ पुराना इलेक्ट्रिक स्कूटर का आगया है जमाना TNR इलेक्ट्रिक स्कूटर सिर्फ 10 पैसे पर किलोमीटर पर चले विजित मेगा पावर सर्विस बाइपास कुझवानी